Hello everyone, welcome to our YouTube channel JK latest info. तो यहाँ पर आज की इस video में हम कई तरह के updates डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर बात कर लेते हैं jkpsc की तरफ से जो एक इम्पोर्टेंट अपडेट आया, हम पहले वो डिस्कस कर लेते हैं। अगर आप jkpsc की ऑफिशियल वेबसाइट में आओगे तो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा download admit card for written test for the post of AE assistant engineer के लिए आपने अप्लाई करा था, उसके Admit Card download आप करना स्टार्ट कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पर अगर प्रोसिक्यूटिंग ऑफिसर की बात करें, उसके Admit Card का लिंक भी यहाँ पर एक्टिवेट हो चुका है। आप जाके अपने Admit Card के लिए अगर आपने फॉर्म फिल करा था अपने Admit Card download कर सकते हो। ये सबसे पहला अपडेट जो कि jkpsc की तरफ से है। आगे चलते हम सेकंड अपडेट की बात करें तो आपको पता होगा JKSSB की बात करें, हम कई तरह के फ्री Mock Test यहाँ पर आपके लिए ला चुके हैं। यहाँ पे ओलिव बोर्ड आपको पता होगा, ओलिव बोर्ड इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है। उनकी तरफ से एक बार फिर से, हालांकि पहले ही कई बार Mock Test फ्री ले, ले चुके हैं ओलिव बोर्ड वाले, अभी फिर से एक बार बात करें JKSSB finance account assistant की बात करें, एक बार फिर से आपके लिए फ्री Mock Test आ चुका है। आपको लिंक video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां पे जाके क्लिक करके तो आप एग्ज़ाम दे सकते हो, अपना Mock Test अटैम्प्ट कर सकते हो। JKSSB ग्रेजुएट लेवल कोई भी एग्ज़ाम देने की तैयारी कर रहे हो तो आपको ये वाला Mock Test अटैम्प्ट करना चाहिए। Video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। आगे चलते हैं, अब हम बाकी के जो जॉब updates हैं आज की इस video में वो डिस्कस कर लेते हैं वन बाय वन। सबसे पहले हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कोची मेट्रो की तरफ से जो रिक्रूटमेंट की जा रही है, एक बार हम इसको समझ लेते हैं। यहाँ पर बात करें तो देखो सबसे पहले कई तरह की वैकेंसीज हैं। अगर आप सबसे पहले अप्लाई करना चाहते हो यहाँ पे फ्लीट मैनेजर के लिए, बट यहाँ पे आठ साल का एक्सपीरियंस भी चाहिए तभी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। आगे देख लेते हैं और क्या है। यहाँ पर फिर से फ्लीट मैनेजर मेंटेनेंस की बात करें, Diploma वगैरह चाहिए, बट यहाँ पर भी आपको आठ साल का एक्सपीरियंस चाहिए। आगे चलते हैं और देख लेते हैं यहाँ पर क्या है। अगर आपको अप्लाई करना है सुपरवाइज़र के लिए तो Diploma है, अगर आपके पास मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल वगैरह किसी में तो आपको यहाँ पे पाँच साल का एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। आगे चल लेते हैं, अगर आप बोट मास्टर के लिए अप्लाई करना चाहते हो, अगर ITI आपने करा है फिर Diploma करा है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, बट यहाँ पर भी पाँच साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। आगे चल लेते हैं, अगर आप यहाँ पे असिस्टेंट बोट मास्टर के लिए अप्लाई करना चाहते हो, दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए, टेंथ पास ITI है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे बोट ऑपरेटर का भी सेम है, ITI और दो साल का एक्सपीरियंस है तभी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। तो सारी डिटेल्स आपके सामने रही, अगर आप एलिजिबल हो, इंटरेस्टेड हो तो पच्चीस अगस्त से पहले पहले अप्लाई करना है, इनके ऑफिशियल वेबसाइट में जाके विजिट कर सकते हो। अब हम चलते हैं सेकंड अपडेट की तरफ। सेकंड अपडेट की बात करें तो वो है राइट्स लिमिटेड की तरफ से। राइट्स लिमिटेड की तरफ से रिक्रूटमेंट की जा रही है। हालांकि ये गेट एग्ज़ाम जो होता है उसके स्कोर के बेसिस पे होने वाली है। अगर आप ग्रेजुएट हो सिविल इंजीनियरिंग में अपने B B tech B S engineering की है या फिर मैकेनिकल में, प्रोडक्शन में, ऑटोमोबाइल में करी है, इंडस्ट्रियल में किया, फिर आपने इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह में करी है, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट ट्वेंटी वन से लेकर थर्टी ईयर्स तक ही है। सेवेंटी फाइव परसेंट आपके गेट के स्कोर देखे जाएंगे, ट्वेंटी फाइव परसेंट आपका इंटरव्यू बेसिस पे रहने वाला है। अगर आप एलिजिबल हो, अप्लाई करना चाहते हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। आपको उनकी ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर तो सब कुछ समझ आ जाएगा।
आगे चलते हैं, अब हम नेक्स्ट अपडेट की यहाँ पर बात कर लेते हैं। ये अगर हम सी एस I R की बात करें, इनकी तरफ से रिक्रूटमेंट किए जा रहे हैं, ये आप सभी के लिए यहाँ पर तकरीबन सभी एलिजिबल होंगे ही होंगे। जैसे यहाँ पर बात करूँ, यहाँ पर लास्ट डेट अप्लाई करने की फिफ्टीन सितंबर है, हालांकि सिक्सटीन से स्टार्ट हो रहे हैं बट फिफ्टीन सितंबर तक आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। बाकी डिटेल्स हम एक बार समझ लेते हैं। जैसे मान के चलो आप अप्लाई करना चाहते हो, ये तो सैलरी वगैरह बताइए, कम से कम आपकी सैलरी अट्ठाईस हज़ार यहाँ पर है। अगर मैं आपको सबसे पहले बताऊँ, अगर आप अप्लाई करना चाहते हो जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट जनरल के लिए, अगर यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हो ट्वेल्थ पास हो, ट्वेल्थ पास हो और कंप्यूटर में अच्छी टाइपिंग स्पीड है, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। अगर junior secretary assistant finance and account के लिए अप्लाई करना चाहते हो, ट्वेल्थ पास होने चाहिए, कंप्यूटर में अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, बट ट्वेल्थ में आपका अकाउंटेंसी सब्जेक्ट रहना चाहिए, तभी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। आगे चलते जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट की बात करें, स्टोर एंड परचेज की बात करें, यहाँ पर क्या है, ट्वेल्थ पास हो, कंप्यूटर में अच्छी टाइपिंग स्पीड है, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। जूनियर स्टेनोग्राफर English में भी वैकेंसीज हैं, hindi में भी वैकेंसीज है, क्वालिफिकेशन सेम है, ट्वेल्थ पास हो, कंप्यूटर में अच्छी टाइपिंग स्पीड है, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। तो आपको समझ आ गया होगा यहाँ पे किस तरह से अप्लाई करना। अगर सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो आपको यहाँ पर पहले रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद आपका जो टाइपिंग टेस्ट वगैरह होगा उसके बेसिस पे आपकी सिलेक्शन करी जाएगी। इंडियन सिटीज़न हो तो आप यहाँ पर सिंपल सी बात है अप्लाई वगैरह कर सकते हो। अप्लाई करना चाहते हो ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है, फिफ्टीन सितंबर से पहले पहले आपको अप्लाई वगैरह करना है। उनकी ऑफिशियल वेबसाइट में विजिट करना है, ऑफिशियल वेबसाइट में जाके ही आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। मैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट भी बता देता हूँ, आप वहाँ पर जाके विजिट कर सकते हो और अप्लाई कर सकते हो। और बाकी किसी भी तरह का डाउट होगा तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। उनकी ऑफिशियल वेबसाइट जो ये रही आपके सामने स्क्रीन पे, A M P R I dot R E S dot I N, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है। और यहाँ पे सिलेबस वगैरह भी सब कुछ बताया गया, आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट में जाओगे आपको सब कुछ क्लियरली मेंशन कर दिया जाएगा क्या क्या सिलेबस रहने वाला है। जैसे आपको सामने स्क्रीन में दिख रहा होगा, पेपर जो है वो ट्वेल्थ बेस पे रहने वाला है, दो सौ क्वेश्चन रहने वाले हैं, ढाई घंटे का टाइम आपको मिलने वाला है। पेपर English और hindi में भी आपका सेलेक्ट होने वाला है। मेंटल एबिलिटी टेस्ट हंड्रेड क्वेश्चन रहेंगे, टू हंड्रेड मार्क्स रहने वाले हैं, जिसमें आपको सब कुछ सामने क्लियर क्लियर दिख रहा होगा। जैसे मेंटल एबिलिटी टेस्ट की बात करें जिसमें general intelligence, math, reasoning, problem solving situation, ये जजमेंट वगैरह सब कुछ रहने वाला है। और बाकी जनरल अवेयरनेस वगैरह सब कुछ आपको सामने स्क्रीन में बताया गया है, तो आप यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हो अप्लाई कर सकते हो। आज के लास्ट जॉब अपडेट की हम बात कर लेते हैं। ये जो लास्ट अपडेट है ये यूपीएससी की तरफ से रिक्रूटमेंट की जा रही है। तो यूपीएससी की तरफ से ये डिप्टी डायरेक्टर की पोस्ट के लिए वैकेंसीज निकाली गई है। यहाँ पर अगर आपके पास Degree है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, बट साथ में तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए एडमिनिस्ट्रेशन का या अकाउंट्स का, मार्केटिंग का या फिर पब्लिक अंडरटेकिंग, इस तरह का अगर तीन साल का एक्सपीरियंस वगैरह है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। लास्ट डेट अप्लाई करने के तीन सितंबर है। यूपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके आपको अप्लाई करना है अगर आप अप्लाई करना चाहते हो। बाकी किसी भी तरह का डाउट अगर आपको रहता है आज की वीडियो में तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर पूछना। Thank you, जय हिंद।